दोस्तों आज की वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं न्यू ट्रेडर की। न्यू ट्रेडर एवरी डे बहुत ज़्यादा मार्केट के अंदर आ रहे हैं और अपना पैसा गंवा रहे हैं, जिसका रीज़न है उनको प्रॉपर नॉलेज नहीं है, एजुकेशन नहीं है, नहीं पता मार्केट के अंदर प्ले कैसे करना है। तो मैंने आज की वीडियो के अंदर पांच ऐसी कॉमन मिस्टेक निकाली है अपने एक्सपीरियंस से, जो आपको यूट्यूब के ऊपर जल्दी से नहीं मिलेगी। इसमें दो तीन पॉइंट ऐसे जिसके बारे में कोई बता नहीं रहा, कोई बात नहीं कर रहा। तो आज की वीडियो में बात करेंगे, आपको बताएंगे ऐसी कौन सी फाइव कॉमन मिस्टेक्स है, अगर आप इनको अवॉइड करते हैं तो मार्केट में पैसा बनाने की आपकी प्रोबेबिलिटी यहाँ से उठ करके ऊपर चली जाएगी, काफ़ी हायर चांस हो जाएंगे कि आप मार्केट में पैसा बना पाएंगे। और आपको बहुत ज़्यादा जो कंफ्यूजन होती है ना मार्केट के अंदर, वो दोस्तों नहीं होगी। तो आज की वीडियो में इन फाइव कॉमन मिस्टेक को जानेंगे दोस्तों एक एक करके, जो आपकी ट्रेडिंग के अंदर हंड्रेड परसेंट हेल्प करने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं, जानते हैं और समझते हैं एक एक करके कौन कौन सी मिस्टेक है जिनको अवॉइड करके हम मार्केट में पैसा बनाने के करीब पहुंच सकते हैं। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है अनमोल मित्तल। तो दोस्तों बात करते हैं मिस्टेक नंबर वन। सबसे पहली मिस्टेक मार्केट के अंदर क्या है? सबसे पहली मिस्टेक है, जब भी नया ट्रेडर मार्केट के अंदर आ रहा है तो सबसे पहले उसको ना थिंकिंग है बहुत जल्दी मार्केट के अंदर पैसा कमाना है। वो पाँच दस हज़ार रुपये लेकर के आता है, बीस हज़ार लेकर आता है, पचास हज़ार लेकर के आता है मार्केट में, और वो चाहता है कि पंद्रह दिन के अंदर ही हम इसको डबल कर लें, एक महीने में इसको डबल कर लेंगे, हमारे बीस हज़ार चालीस हज़ार हो जाएंगे, साठ हज़ार हो जाएंगे। तो ये करने की हम कोशिश के चक्कर में मार्केट के अंदर छोटे टाइम फ्रेम मार्केट में यूज़ करते हैं। क्या मुझे बताइए कि जितने भी आपने कोर्सेज मार्केट के अंदर देखे या जो भी कुछ देखे, क्या किसी ने आपको बोला है कि टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट होता है मार्केट के अंदर? और अगर होता भी है तो कौन सा टाइम फ्रेम इंपॉर्टेंट होता है बताइए। कितने कोर्सेज के अंदर आपने ये देखा कि ये टाइम फ्रेम यूज मत करो, स्टार्टिंग में बहुत आपको प्रॉब्लम होगी, ये टाइम फ्रेम यूज करोगे तो चीजें स्मूथ हो जाएगी। तो बहुत सारे लोग इसके बारे में बात नहीं कर रहे, डिस्कशन नहीं कर रहे। तो सबसे पहली मिस्टेक मैंने मेन मिस्टेक पकड़ी है जो आपकी ट्रेडिंग को काफी इंप्रूव कर देगी। चलिए बात करते हैं कौन सी मिस्टेक है। चलिए एक सेटअप लगाते हैं, बड़ा सिंपल सा। ये स्टॉक है, कोई भी स्टॉक ले लेते हैं, मारिको या निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स ले लेते हैं, बहुत सारे stocks मार्केट के अंदर कोई भी ले लेते हैं। तो हम क्या करते हैं, मैं एक इंडिकेटर लगा रहा हूँ जिसका नाम है मूविंग एवरेज। मूविंग एवरेज दोस्तों हम सबने कभी ना कभी सुना है, जो भी टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, तो ये हमारे घर के बुजुर्ग हैं टेक्निकल एनालिसिस के, तो इनको प्रणाम कर के हम मार्केट में टेक्निकल एनालिसिस की शुरुआत करते हैं। लेकिन ओल्ड इज गोल्ड, मतलब जितना सिंपल इंडिकेटर उतना इफेक्टिव इंडिकेटर है, मतलब one of the most indicator. सिर्फ इसके ऊपर प्रैक्टिस कर लोगे ना मूविंग एवरेज, आपको दूसरे इंडिकेटर की भी जरूरत नहीं पड़ेगी मार्केट में। तो हर इंडिकेटर की अपनी कैपेबिलिटी है और हर इंडिकेटर अच्छा मार्केट में काम करता है, सिर्फ देखने वाले का नजरिया चाहिए। चलिए अब मैंने यहाँ पर क्या करा, ट्वेंटी का एक मूविंग एवरेज लगा दिया, ठीक है। इसकी लाइन को थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं ताकि आपको क्लैरिटी से दिखाई दे कि हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक सिंपल सा दोस्तों सेटअप है, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम हमने लगाया हुआ है, एक छोटा टाइम फ्रेम हमने लगाया हुआ है। और यहाँ पर हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, जब मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, जब स्टॉक यहाँ से ऊपर जाएगा तो बाय करेंगे, और जब भी मूविंग एवरेज के नीचे आएगा तो शॉर्ट करेंगे। कोई भी स्टॉक हो सकता है। तो ये देखिए यहाँ से ऊपर गया, ठीक है, और फिर यहाँ से फिर ऊपर गया, फिर देखिए यहाँ से नीचे आ गया। तो काफ़ी लोग शायद अट्रैक्ट हो जाते हैं, सिंपल चीज़ है, बड़े बड़े प्रॉफिट भी बीच में मिल रहे हैं तो इफेक्टिव चीज़ है, लेकिन हम भूल जाते हैं इसको। अब यहाँ पर देखिए एक दिन का ये रुझान है, इसमें इसने लगभग ट्वेल्व टाइम्स अप डाउन कर लिया, ट्वेल्व टाइम्स, बारह बार इसने अप डाउन कर लिया। और इस बारह बार में हमारा क्या लगा होगा, स्टॉप लॉसेस लगे होंगे, क्योंकि हमने क्या करा था भाई, जब ऊपर जाएगा खरीदेंगे, नीचे आएगा तो बेच देंगे, फिर नीचे आएगा शॉर्ट करेंगे, फिर कर लेंगे। या मान लेते हैं एक ही साइड का अगर हम ट्रेड लेते हैं, भाई जब भी ऊपर जाएगा बाय करेंगे और यहाँ पर एग्जिट कर लेंगे, सिंपल स्ट्रेटेजी बनाते हैं। तो बाय एंट्री इधर होगी जब ऊपर जाएगा और एग्जिट इधर होगा जब नीचे जाएगा। एक सिंपल से दोस्तों हमने स्ट्रेटेजी बना ली मार्केट में, और वापस एंट्री तब करेंगे जब वापस ऊपर जाएगा। तो इसमें क्या है कि आपके होच-पोच कम हो जाएंगे। जैसे कि बारह बार इसने रॉन्ग सिग्नल दिए तो आपको छह बार ही मिले, क्योंकि आपने ट्रेड तभी लिया था जब ऊपर गया था, नीचे वाले पे शॉर्ट सेलिंग करी नहीं थी। तो जब आप ऐसा करते तो पहली बात आपके ट्रेड्स कम हो जाते हैं, लेकिन ट्रेड्स कम करने के बावजूद भी आप देखिए छह टाइम अगर मार्केट में रॉन्ग सिग्नल्स आपको मिल रहे हैं तो मार्केट के अंदर क्या करते हैं, पैनिक करते हैं। आपका बार बार क्या होता है, नुकसान होता है। नुकसान से ज्यादा मेन चीज क्या है, ब्रोकरेजेस एंड गवर्नमेंट के टैक्सेस आपको देने पड़ते हैं। तो छोटे टाइम फ्रेम के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि नॉइज, अननेसेसरी नॉइज हमें मिलती है, बार बार वो हमें एंट्री कराता है, बार बार हमें एग्जिट कराता है। दैट्स वाई रीजन हम मार्केट में पैसा बनाने के काफी दूर चले जाते हैं। ठीक, इसके कंपैरिजन में काफी लोग आएंगे सर एक काम करते हैं ना, पंद्रह मिनट ले लो, पाँच मिनट तो थोड़ा छोटा होता है, पंद्रह मिनट वाला अच्छा काम करता है। अब देखिए पंद्रह मिनट मैंने यूज़ करा, नॉइस पाँच मिनट के कंपेरिजन में काफ़ी कम हो गया। अब देखिए बड़े ट्रिगर मिल रहे हैं, एंट्री भी मिल रही है बीच बीच में, ठीक है, लेकिन नॉइस तो इसमें भी है। पंद्रह मिनट में मान लेते हैं उसने दो बार दिन में आपको ट्रेड दे दिए, तीन बार आपने ट्रेड दिए, तो तीन ट्रेड्स कम नहीं होते मार्केट के अंदर, बहुत होते हैं। तीन ट्रेड पर डे मंथली का आप सिक्सटी ट्रेड्स लोगे, इन सिक्सटी ट्रेड्स में आपको ब्रोकर को ब्रोकरेजेस देनी है, गवर्नमेंट को ट्रांजेक्शन के चार्जेस देने हैं, टैक्सेस देने हैं ट्रेड करने के लिए, जो आपकी एग्जीक्यूशन कॉस्ट है, ट्रांजेक्शन कॉस्ट है, ट्रेड करने की कॉस्ट है। तो इसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा। पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम मतलब ये भी हमारे लिए सही नहीं है, इसको भी डाउन मान रहे हैं हम। अब एक काम करते हैं, इस टाइम फ्रेम को हम वन डे पे लेकर के आते हैं, देखते क्या होता है। देखिए वन डे का टाइम फ्रेम, वन डे के टाइम फ्रेम में भी नॉइज मिलेगी, ऐसा नहीं है कि नॉइज नहीं मिलेगी, लेकिन होगा क्या, ट्रेड्स कम मिलेंगे। अगर मैं वन डे के टाइम फ्रेम पर आता हूं तो क्या होगा, यहाँ पर इसने एंट्री दी, यहाँ एग्जिट दिया, इसने पंद्रह दिन लगाए, कोई बात नहीं, पंद्रह दिन में एक ट्रेड लिया, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर देखिए यहाँ एंट्री दी, यहाँ एग्जिट दिया, पैसा बने चाहे ना बने, लेकिन ट्रेड्स बहुत कम है। यहाँ एंट्री दी, यहाँ एग्जिट दिया, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बीच में देखिए होच-पोच आया, अभी जो होच-पोच है कई महीनों तक चल रहा है, तो तीन चार महीने में आपने मान लेते पैसा नहीं कमाया, आपने पाँच छह ट्रेड्स लिए थे, वो लॉसेस में चले गए, कोई बात नहीं, लेकिन हमने ट्रेड्स मार्केट में ज़्यादा नहीं लिए। और बीच बीच में दोस्तों क्या होगा कि एक बड़े मोमेंटम मिल जाएंगे मार्केट में, जैसे कि इस तरह के बड़े मोमेंटम्स भी मार्केट के अंदर मिल जाते हैं। तो वन डे के टाइम फ्रेम में क्या हो रहा है कि आपको होच-पोच सेम है, होच-पोच है, लेकिन वन डे का टाइम फ्रेम एक दिन में एक कैंडल बन रही है और उसमें लंबा टाइम लगता है और लंबे टाइम के बाद मार्केट के अंदर एंट्री एंड एग्जिट होता है। That's why reason trades कम मिलते हैं। तो अब इसका इंपैक्ट हमें क्या पड़ेगा, इसके इंपैक्ट के बारे में जानते हैं। तो यहाँ मैंने दोस्तों एक बैक टेस्टिंग करी है। तो आ, ये देखिए स्ट्रीक का एक प्लेटफॉर्म है। अब इसके अंदर देखिए मैंने एक स्टॉक लगाया है वोल्टास, आप कोई बस कोई भी स्टॉक लगा के देख लीजिएगा, not to worry about it. और यहाँ पर देखिए पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगाया है। स्ट्रेटेजी हमारी बिल्कुल वही है कि जब भी वो ऊपर जाएगा स्टॉक मूविंग एवरेज के एंट्री, जब भी नीचे आएगा एग्जिट, फिर दोबारा ऊपर जाएगा फिर एंट्री, फिर एग्जिट करेंगे अपने ट्रेड को। तो अगर मैं ये तीन महीने का बैक टेस्ट करता हूँ अगस्त से लेकर के नवंबर तक 2024 का, तो क्या रिजल्ट आता है। तो save and run back test करते हैं, देखते क्या रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ, आपने मार्केट में 0.59% खो दिया। अब यहाँ पर देखिए पोजीशन साइजिंग भी मैंने करी हुई है, यानी लगभग पचास हज़ार पे हमने लगाए हैं इसमें फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। तो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से कैलकुलेट कर रहा है, मतलब पचास हज़ार में जितनी क्वांटिटी आएगी ले लेगा ऑटोमेटिक। तो ये देखिए ये आपको नुकसान हुआ। आप कहेंगे ज़्यादा तो हुआ नहीं है ना, बहुत ज़्यादा नहीं हुआ, लेकिन आप ये बोल रहे हैं कि आपने लिए फोर्टी फाइव ट्रेड्स। इन फोर्टी फाइव ट्रेड्स को लेने के बाद आपको ब्रोकरेजेस, गवर्नमेंट के टैक्सेस, ट्रांजेक्शन कॉस्ट आपकी लगी होगी ना। तो यहाँ मैं क्या कर रहा हूँ, ट्रेडिंग चार्जेस आपके ऐड करा रहा हूँ। जैसे ही मैंने ट्रेडिंग चार्जेस ऐड करे, अब देखिए आपका क्या हुआ। यहाँ पर आपको नुकसान हो रहा है लगभग आप ये देखिए पाँच हज़ार के आसपास का, है ना। तो यहाँ पर ट्रेडिंग कॉस्ट हमारी लग रही है। अब एक काम करते हैं, इसको और पिछले मंथ पे लेके जाते हैं, एक दो तीन, ठीक है, आ, तीन महीने का और पीछे का बैक टेस्ट करते हैं, देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। तो ये देखिए साढ़े आठ परसेंट का आपको नुकसान। स्ट्रैटेजी वही है, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लिया है, है ना, साढ़े आठ परसेंट का नुकसान। फिर देखिए एक दो तीन, ठीक है। अब फिर तीन महीने मैंने पीछे का लेके गया, अब देखते हैं क्या आता है। तीन परसेंट अभी भी ऑल ओवर लॉस में है, क्योंकि ट्रांजेक्शन कॉस्ट आप लगाओगे फिर आप लॉस में हो। चलिए एक काम करते हैं और तीन महीने का बैक टेस्ट करते हैं, एक दो तीन। चलिए इसमें चौदह परसेंट आ गए, लेकिन ट्रेडिंग चार्जेस में ऐड करूंगा तब भी आप तीन परसेंट भी रहे। तो ऑल ओवर हमने एक साल का बैक टेस्ट करा और एक साल के बैक टेस्ट में हमें यह पता लगा कि हमने इस स्ट्रैटेजी में, इस टाइम फ्रेम में कोई पैसा नहीं कमाया, राइट, क्लियर है। अब आपके दिमाग में क्या जा रहा है, स्टॉक में प्रॉब्लम हो सकती है, दूसरे स्टॉक में अच्छे रिजल्ट हो सकते हैं, इंडेक्स में करके देखते तो शायद अच्छे रिजल्ट आते, ये स्ट्रैटेजी में प्रॉब्लम है, है ना। तो कुछ भी हो सकता है, मतलब थिंकिंग कुछ भी हो सकती है, लेकिन मैं सेम ही स्ट्रैटेजी में सिर्फ एक चीज चेंज करूंगा, फिर देखेंगे क्या रिजल्ट आता है। तो अब इसके अंदर दोस्तों हम क्या कर रहे हैं, हम अपने टाइम फ्रेम को पाँच मिनट से हटा करके वन डे का कर देते हैं, ठीक है। वन डे का टाइम फ्रेम ही हमारा एंट्री में है और एग्जिट में भी वन डे का टाइम फ्रेम है। और ये बैक टेस्टिंग कर रहे हैं हम एक साल की, मतलब ये देखिए 2024 नवंबर, सेवन नवंबर से लेकर के, और ये हम कर रहे हैं पूरी एक साल की बैक टेस्टिंग। तो 2023 नवंबर तक का हम ये बैक टेस्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। एक नवंबर 2023 से लेकर सात नवंबर, लगभग एक साल कुछ में आ, कुछ दिन हो गए इसको बैक टेस्ट करते हैं। सेम स्ट्रेटेजी है, सिर्फ टाइम फ्रेम वन डे का करा है, है ना। ट्वेंटी की मूविंग एवरेज के ऊपर जाएगा, देन एंट्री एंड एग्जिट। क्या रिजल्ट आया, रिजल्ट देखिए आपने 37% का रिटर्न कमाया। और यहाँ पर मैं अगर ट्रेडिंग चार्जेस भी ऐड कर दूं तो क्या होगा, 33% का रिटर्न है और आपको पूरे साल में सिर्फ 15 ही ट्रेड मिले हैं। 15 से में भी आप देखेंगे विन आपके 5 है, लॉस में आपके 10 स्टॉक है। तो ये दोस्तों आपको क्या बता रहा है कि छोटे टाइम फ्रेम में इतनी ज़्यादा नॉइज होती है कि एक सेटअप काम कर रहा है, आपको पैसा बना करके दे रहा है, लेकिन छोटे टाइम फ्रेम पे नहीं, बड़े टाइम फ्रेम के ऊपर दे रहा है। क्लैरिटी आ गई, बड़ा टाइम फ्रेम आपके नॉइज कम कर देगा। आप बड़ा टाइम फ्रेम यूज़ करो। काफ़ी लोग अब मुझसे पूछेंगे सर आप बता दो क्या वन डे का यूज़ करें, मिनिमम वन डे का करो, नहीं तो वन आवर का तो ज़रूर करो, उससे नीचे मत जाओ। One hour, one day, one week, one month best time frame से। जितनी कम नॉइज उतना ज़्यादा। लेकिन ध्यान रखिए जितने बड़े टाइम फ्रेम पे जाएंगे स्टॉप लॉसेस आपके बढ़ जाएंगे, तो पोजीशन साइजिंग करनी पड़ेगी। भाई ऐसा नहीं कर सकते ना एक ट्रेड ले लिया, वन मंथ का टाइम फ्रेम है, एग्जिट मिला तीस परसेंट स्टॉक डाउन पे, तो तीस परसेंट एक ट्रेड में चला गया, ऐसा नहीं। फिर आपको स्टॉक की क्वांटिटी कम करनी पड़ेगी, क्योंकि आपको देखना पड़ेगा कि आपको दो परसेंट पाँच परसेंट से ज़्यादा नुकसान ना हो एक ट्रेड में, है ना। तो ये आपको मैनेज करना पड़ेगा। तो ये दोस्तों थी मिस्टेक नंबर वन। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मिस्टेक नंबर टू की, जिसका नाम है ओवर ट्रेडिंग। मार्केट के अंदर हम ओवर ट्रेड करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको इस मिस्टेक नंबर वन के बारे में बताया कि आप टाइम फ्रेम मार्केट के अंदर बड़ा करेंगे तो ट्रेड्स आपके कम मिलेंगे, तो ओवर ट्रेडिंग ऑटोमेटिक आपकी रिड्यूस हो जाएगी। अब ओवर ट्रेडिंग आपको क्या इंपैक्ट डालती है जरा समझने की चलिए कोशिश करते हैं। चलिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। सारे जो हमारे न्यू ट्रेडर हैं, हमारे नए भाई बंधु हैं, वो मार्केट के अंदर ऑप्शन ट्रेड से लेकर के बड़ा अट्रैक्ट होते हैं। प्रॉब्लम ऑप्शन ट्रेडिंग में नहीं है, प्रॉब्लम नॉलेज की है, जैसे कि मैंने पहले पहले बोला। तो mistake number two over trade. अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि ओवर ट्रेड से होगा क्या। ओवर ट्रेड से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, हम एक ब्रोकरेजेस देते हैं ब्रोकर को और गवर्नमेंट को हमें टैक्स देना पड़ता है एवरी ट्रांजेक्शन पे। अब मैं आपको एक दिखा रहा हूँ, जैसे कि देखिए यहाँ पर देखते हैं, आ, कोई एक ऑप्शन लेते हैं, निफ्टी कितने का चल रहा है, सबसे पहले निफ्टी देखते हैं। तो यहाँ पर लगाते हैं एक बार निफ्टी, ठीक है, निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स, ठीक है। निफ्टी चल रहा है ट्वेंटी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड, ठीक है। तो मान लेते हैं कि मुझे इसका आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद यहाँ से डाउन जाएगा फॉर एग्जांपल। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर आ, इसको ऑप्शन चैन इसकी ओपन करूँगा और मैं पुट देखूंगा इसकी पुट कितने की आ रही है। तो मैंने यह देखा कि आज ही के दिन इसकी आठ रुपये की पुट आ रही है, चौबीस हज़ार दो सौ वाला जो कॉन्ट्रैक्ट है, तो बहुत ज़्यादा महंगा है नहीं। तो मैं क्या करता हूँ उसको बाय कर लेता हूँ, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल। अब यहाँ पर देखिए रिक्वायर्ड कितना है, सिर्फ दो सौ बाईस रुपये रिक्वायर्ड है। दो सौ बाईस रुपये दे करके मैं ये एक पुट बाय कर सकता हूँ। लेकिन यहाँ पर आप चार्जेस देखिए, 23.71 रुपीज़ आपका बाय करने का चार्ज लग रहा है, और जब आप इसको सेल करने जाओगे, सेल करने का भी आपको सेम ही चार्ज लगेगा। आप देखिए लगभग, मतलब थोड़ा सा बढ़ जाता है सेल में, एसटीटी आपका आ जाता है। तो आपके चालीस पचास रुपये तो ये इसके लग गए, ठीक है, फोर्टी रुपीज़ लग गए, ठीक है। तो मान लेते हैं एक लॉट पे बहुत सारे लोग ट्रेड कर लेते हैं, मान लेते हैं मार्केट में आप दस हज़ार रुपये लेकर के आए, टेन थाउजेंड रुपीज़ लेकर आए ट्रेड करने के लिए, ठीक है।
दस हज़ार आप मार्केट में ट्रेड करने आए और आप दिन का मान लेते हैं दो ट्रेड लेते हैं, तो दो बार आप लेते हैं, एक मॉर्निंग के टाइम, एक फिर वो आफ्टरनून के बाद जो मार्केट में वॉलेटिलिटी आती है तब आप ट्रेड लेते हैं। मान लेते हैं दो बार आपने मार्केट में ट्रेड लिए, तो एक बार में मान लेते हैं पचास रुपये आपके लग रहे खरीदने बेचने के, प्लस सेकंड मतलब सेकंड हाफ में आपके पचास रुपये लग रहे, तो आपने मार्केट में हंड्रेड रुपीज का ब्रोकरेजेस एंड गवर्नमेंट को टैक्सेस दिया है ना, ट्रांजेक्शन कॉस्ट, ये trading करने की कॉस्ट है, तो ये आपका लगा हंड्रेड रुपीज। अब हंड्रेड रुपीज कितने दिन होते हैं मार्केट के अंदर, ट्वेंटी डेज होते हैं, ट्रेडिंग डेज होते हैं ऑलमोस्ट। तो लगभग आपने दिया मार्केट को दो दो हजार रुपये, टू थाउजेंड रुपीज आपने ब्रोकर एंड गवर्नमेंट को सिर्फ ट्रेड करने का दिया। कैपिटल आप कितनी लेकर के आए थे, दस हजार। दस हजार का दो हजार पे कितना होता है, twenty percent, twenty percent per month. कितना बोल रहा हूं, पर मंथ, इतना है ना आपका, यानी ट्वेंटी परसेंट पर मंथ। साल का कितना हो गया, साल का आपका हो गया लगभग चौबीस हजार, चौबीस हजार हो गया पर ईयर। ये आपका ब्रोकर एंड ब्रोकर के चार्जेस और गवर्नमेंट के चार्जेस, मतलब गवर्नमेंट ले गई। और आप दस हजार पे मार्केट में लेकर के आए, आप ये सोच रहे थे मैं दस हजार से दस हजार हर महीने कमाऊंगा, जो होता नहीं है मार्केट के अंदर, कंसिस्टेंट आप कर नहीं पाओगे, दो चार पाँच महीने हो जाएगा, कंसिस्टेंट करना मुश्किल है। तो दस हजार रुपया मार्केट में लेकर के आए, इस दस हजार में से चौबीस हजार तो आपको इसके लिए कमाना है, ब्रोकर एंड गवर्नमेंट के लिए। क्या ये फेयर है? नहीं फेयर है, क्योंकि मार्केट के अंदर जो आइडल रिटर्न है कि अगर आप मार्केट में बहुत अच्छा कर रहे हो, तो मैं आपसे ये कहता हूं कि 25 टू 30% अगर आप मार्केट में कंसिस्टेंट निकाल रहे हो तो आप मार्केट में बहुत अच्छा कर रहे हो। कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोग हैं मार्केट के अंदर जो मार्केट में 50-60% भी निकाल लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप ये टारगेट भी लेके चल रहे हो ना, 50% मुझे पर ईयर मिल जाए, पर ईयर का रिटर्न अगर आप मिल जाए, जो मुश्किल है, ईजी नहीं है, इसके बारे में सोचोगे तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन फिर भी आप 50% के बारे में सोच रहे हो, प्लान कर रहे हो, स्ट्रैटेजी आप मार्केट के अंदर ढूंढ रहे हो, तो होगा क्या, 50% यानी दस हज़ार का आप पंद्रह हज़ार करने की सोच रहे हो, फिफ्टी परसेंट यही हुआ ना साल में। तो अगर आप मार्केट में पंद्रह हज़ार से पाँच हज़ार मार्केट में कमाने की सोच रहे हो, तो पाँच हज़ार कमाने के लिए क्या मैं मार्केट को चौबीस हज़ार रुपये ब्रोकरेजेस गवर्नमेंट को टैक्सेस दे सकता हूँ? नहीं दे सकता। तो आपकी अगर कैपिटल कम है तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करता कि आप मार्केट के अंदर ऑप्शंस करें। सबसे पहले मार्केट के अंदर आप करें शॉर्ट टर्म trading, जिसमें ट्रेड्स आपको कम मिलेंगे, रिलैक्सफुल रहेगा, ब्रोकरेजेस कम लगेगी, ट्रांजेक्शन कम लगेगा। दूसरा, अगर मार्केट में आप पाँच हज़ार कमाने की सोच रहे हो ना, तो मार्केट को सिर्फ आप एक साल में एक हज़ार रुपये ब्रोकरेजेस एंड चार्जेस दे सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। एक हज़ार दे दोगे, पंद्रह सौ दे दोगे, तीन साढ़े तीन हज़ार तो हमारे पास बचे हैं ना, तो इतना ही मार्केट में आप दे सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। तो आपको स्ट्रेटेजीज ऐसी ढूंढनी पड़ेगी जिसके अंदर ट्रेड्स आपको बहुत कम मिलते हैं, ट्रेड्स कम मिले, लंबे टाइम तक होल्ड करके रखे, देन एग्जिट मिले तो एग्जिट करें। क्योंकि आप ये बार बार जो फ्रिक्वेंटली ट्रेड कर रहे हो ना, काफ़ी लोग कहेंगे दिन के दो ट्रेड हो रहा है, ओवर ट्रेड नहीं हो रहा, ठीक है, दो ट्रेड ओवर ट्रेड नहीं हो रहा, कैपिटल भी बताओ कितनी कैपिटल पे है ना, दो ट्रेड ओवर ट्रेड हो जाएगा अगर दस हज़ार की कैपिटल है, दो ट्रेड ओवर ट्रेड हो जाएगा अगर बीस हज़ार की कैपिटल है, तीस हज़ार की कैपिटल है, चालीस हज़ार की कैपिटल है, पचास हज़ार की कैपिटल है, तब भी हो जाएगा, है ना। पचास हज़ार की कैपिटल में ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ अगर मैं पे कर रहा हूँ टू ट्रेड्स करके भी, तब भी आप मार्केट के अंदर एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट अपनी कैपिटल का वो दे रहे हैं ब्रोकरेजेस से गवर्नमेंट का चार्जेस। तो ये आपको रोकने हैं। इसको रोकने का तरीका ये है, बड़े टाइम फ्रेम स्ट्रेटेजीज चेंज करिए, छोटे कैपिटल से ऑप्शन ट्रेड पे मत आइए। अगर आ भी रहे तो स्ट्रेटेजीज आपको ऐसी देखनी है जिसमें दो तीन महीने तक आप होल्ड करके रखते हैं, फिर एंट्री मिली, एग्जिट मिला, फिर आपका काम होता है। थोड़ा इन्वेस्टमेंट वाले पार्ट में वो चले जाएगा। तो इस तरीके की स्ट्रेटेजीज आपको मार्केट में ढूंढनी पड़ेगी दोस्तों। अब दोस्तों बात कर लेते हैं mistake number three. Many peoples market के अंदर अपना दिमाग लगाते हैं और मैं बहुत बार कहता हूँ अपना दिमाग मार्केट में ज़्यादा मत लगाओ, मार्केट को मार्केट के ऊपर छोड़ दो, मार्केट आपसे जो लेना चाहते। देखिए आपके हाथ में क्या है, आपके हाथ में रिस्क को मैनेज करना, सिर्फ उतना ही रखो। आप डिसाइड करो कि मार्केट ने इतना लॉस दे दिया, मैं मार्केट से बाहर हो जाऊंगा। लेकिन जब मार्केट आपको दे रहा होता है ना, तो मतलब दिल खोल के मार्केट से लो, बस जितना दे रहा है उतना ले लो, तभी आप मार्केट में पैसा कमा पाओगे। अभी दोस्तों मैंने मिस्टेक नंबर वन के अंदर एक स्ट्रेटेजी हमने देखी थी जिसके अंदर हमने एक सेटअप लगाया बड़ा सिंपल सा कि ट्वेंटी के मूविंग एवरेज के ऊपर जाए तो हम बाय कर लेंगे और होल्ड तब तक करेंगे जब तक वो नीचे नहीं आता। यानी हमने मार्केट के ऊपर छोड़ दिया, मार्केट हमें जितना देना चाहे मार्केट हमें उतना दे सकती है। अब उसका होता क्या है जरा समझिए, क्योंकि हम मार्केट में risk and reward ratio maintain automatically इस तरीके से कर रहे हैं। अभी देखिए क्या हुआ, रिजल्ट देखेंगे तो ये देखिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो हमारे पास कुछ रिजल्ट्स आएंगे। तो ये देखिए मैक्स गेन और मैक्स लॉस पे आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। देखिए इसने पंद्रह ट्रेड लिए, ठीक है, एक साल में, एक साल में जो पंद्रह ट्रेड लिए, सिर्फ पांच ही ट्रेड ऐसे थे जो मुझे प्रॉफिट देके गए। ये पांच ट्रेड मुझे प्रॉफिट देके गए और ये दस ट्रेड थे जो मुझे लॉस देके गए मार्केट में। क्लियर है, कोई कंफ्यूजन इसमें देखिए नहीं होनी चाहिए। तो मेरी एक्यूरेसी अगर आप देखेंगे कितनी एक्यूरेसी है, कुछ भी नहीं, तीस परसेंट की एक्यूरेसी है। भाई तीस परसेंट या तैंतीस परसेंट तो मार्केट में पैसा कमा रहा हूँ, उससे तो कमा नहीं रहा। तो मार्केट में मेरी सिर्फ एक्यूरेसी ही इतनी है। तो इससे हो क्या रहा है, मैंने मैक्स लॉस दिया यहाँ पर देखिए सिर्फ अट्ठाईस सौ रुपये, सिर्फ अट्ठाईस सौ रुपये माइनस गए हैं मैक्स, मैक्स लॉस एक ट्रेड में, ठीक है। और एवरेज लॉस कितना है, एवरेज लॉस है सिर्फ साढ़े बारह सौ रुपये, ठीक है, सिर्फ साढ़े बारह सौ रुपये एवरेज लॉस है। अब मेरा देखिए मैक्स प्रॉफिट एक ट्रेड में कितना आया, दस हज़ार सात सौ इकतीस। क्या ये मैंने डिसाइड करा था? नहीं, मैंने नहीं, मार्केट ने डिसाइड करा था। क्योंकि मैंने तो मार्केट को ये बोला था जी मूविंग एवरेज के जब तक ऊपर है तब तक मैं होल्ड करूंगा, जब मूविंग एवरेज के नीचे आ जाएगा तब एग्जिट करेंगे। अब जब तक वो मूविंग एवरेज के ऊपर रहना चाहे मार्केट की मर्जी है। अब चाहे स्टॉक वहां से डबल हो जाए, तीन गुना हो जाए, चाहे पाँच परसेंट हो जाए, चाहे पाँच पाँच दस परसेंट का हमें लॉस आ जाए, तो यही तो होगा ना मैक्सिमम। तो हमने स्ट्रैटेजी ऐसी बनाई जिसके अंदर अनलिमिटेड प्रॉफिट का पोटेंशियल था और लिमिटेड लॉस का पोटेंशियल था। तो इसके अंदर मैंने डिसाइड करा हुआ था कि मार्केट जितना देना चाहे उतना दे दे, लेकिन लॉस कैसे डिसाइड करा? मूविंग एवरेज के ऊपर गई मार्केट, तो मूविंग एवरेज आसपास में ही है ना, मतलब प्राइस से ज़्यादा दूर तो है नहीं, ऊपर जा रही है, हायर देन जा रही है, और अगर फिर वापस रिवर्स कर रही है तो कितना परसेंट वो लॉस दे देगी? पाँच परसेंट, दस परसेंट मैक्सिमम, इतना ही तो देगी, क्योंकि पास में ही है ना मूविंग एवरेज। लेकिन जब वो ऊपर जा रही है तो मेरे पास पूरा पोटेंशियल है उसके अंदर पैसे कमाने का। दैट्स वाई रीजन अगर आप मार्केट में देखेंगे मैक्स गेन आपका दस हज़ार है, मैक्स लॉस सिर्फ अट्ठाईस सौ है, और एवरेज गेन एक ट्रेड के ऊपर सिक्सटी टू हंड्रेड है, और ये देखिए सिर्फ साढ़े बारह सौ रुपये आपका एवरेज लॉस है। दैट्स वाई रीजन में मार्केट के अंदर कम एक्यूरेसी के साथ भी पैसे कमा पाया, क्योंकि यहाँ पर जो नए ट्रेडर है ना वो एक्यूरेसी के पीछे भाग रहे हैं। वो ये कह रहे हैं भी सेवेंटी परसेंट एक्यूरेसी चाहिए, एटी परसेंट एक्यूरेसी चाहिए। उनके पास स्कैम कॉल्स आती है जब हम नाइन्टी परसेंट, हंड्रेड परसेंट तक आपको सही बताएंगे। बहुत सारे लोग तो स्कैम वाले पता है क्या बोलते हैं, सर हमारी गारंटी हम बना कर देंगे आपको पैसा। मेरे को तो ऐसे लोग भी आते हैं वो कहते हैं सर हमने तो लगातार कई महीने तो पैसे बना कर दिए, किसी का लॉस नहीं हुआ। तो बहुत सारे मिस कम्युनिकेशन है मार्केट के अंदर, नॉलेज की कमी है। दैट्स वाई रीजन नया ट्रेडर मार्केट के अंदर सफर करता है, लॉस करता है। और हार्ड एंड मनी होती है दोस्तों सबकी, चाहे किसी ने पाँच हज़ार कमाए, चाहे किसी ने दस हज़ार कमा रखे, चाहे किसी ने दस लाख कमाए हुए, सबने मेहनत करके कमाए है ना। तो सब जो मेहनत करके कमा रहे, थोड़ा मेहनत लगाओ नॉलेज के ऊपर, ये अवॉइड करो, इन मिस्टेक्स को मिस्टेक्स को अवॉइड करेंगे आप तो डेफिनेटली आपको बेनिफिट मिलेगा। तो स्ट्रेटजीज जो भी आप ढूंढ रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, उसके अंदर एक पोटेंशियल होना चाहिए कि मार्केट डिसाइड करे कि कितना पैसा देना है, या अनलिमिटेड प्रॉफिट का एक पोटेंशियल होना चाहिए कि जब कमाएंगे, जब मार्केट जैकपॉट देगी तो बम्पर कमाएंगे, है ना। तो उसके अंदर आपके सक्सेस होने के चांसेस ऑटोमेटिक बढ़ जाएंगे। अब दोस्तों फोर्थ मिस्टेक थोड़ी एडवांस मिस्टेक है, इसके बारे में बात करते हैं, जो है ड्रॉ डाउन। अब ड्रॉ डाउन क्या होता है, काफी लोग ड्रॉ डाउन के बारे में जानते नहीं। ड्रॉ डाउन बेसिकली होता क्या है, मान लेते हैं मार्केट में मैं एक लाख की कैपिटल लेकर के आया ट्रेड करने के लिए, और मैं किसी स्ट्रेटेजी को बैक टेस्ट कर रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ ये स्ट्रेटेजी मुझे अप्लाई करनी है, इसको चेक करना है। तो मैं देखता हूँ हिस्ट्री में जब मैं उसको बैक टेस्ट करता हूँ, मैं देखता हूँ कि मेरी जो एक लाख की कैपिटल है कितना परसेंट डाउन हो गई थी। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक स्ट्रेटेजी को बैक टेस्ट करा और मैंने देखा कि एक लाख की कैपिटल में लेकर आया तो मार्केट के अंदर एक ड्रॉ डाउन आया, मतलब मार्केट ने मेरी कैपिटल को डाउन करा। कितना डाउन करा, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, मान लेते तीस परसेंट। एक लाख की कैपिटल मेरी सत्तर हजार रुपए की रह गई। फिर देन वो ड्रॉ डाउन के बाद मार्केट ने रिकवर करना शुरू करा, फिर मैं प्रॉफिटेबल होता चला गया, क्योंकि मार्केट में ड्रॉ डाउन आएंगे, हमेशा आएंगे। अगर आप ट्रेड, ट्रेडिंग करते हैं, कभी भी आपका ग्राफ ऐसे नहीं जाएगा, एफडी की रिटर्न की तरह ऐसे नहीं जाता है, तो वो क्या जाता है, जिगजैग जाएगा। पहले ड्रॉ डाउन आएगा, फिर आप बड़ा कमाओगे, फिर थोड़ा डाउन, फिर कमाओगे, फिर डाउन। मार्केट के अंदर ऐसे ट्रेड चलता है। तो कोई भी स्ट्रेटेजी आप मार्केट में यूज कर रहे हैं, मेक श्योर जिसने आपको बताई है उसको बैक टेस्ट कराओ, बैक टेस्ट करके एक रिजल्ट हो, एक एस्टिमेटेड आइडिया हो। देखिए फ्यूचर की कोई गारंटी नहीं देगा कि फ्यूचर में क्या होगा, किसी को नहीं पता, हमें भी नहीं पता फ्यूचर में क्या होगा, लेकिन हमने एटलीस्ट पीछे का बैक टेस्ट मार्केट कंडीशन में करा है तो एक थोड़ा सा एक आइडिया होता है कि एटलीस्ट ये कर सकती है। अब कंडीशन थोड़ी वर्स्ट हो सकती है, थोड़ी और बेटर हो सकती है, वो डिपेंड करता है मार्केट इन फ्यूचर में क्या करेगी। नोबडी नोज की मार्केट मार्केट में क्या करेगी।
तो यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए दोस्तों, हमने एक ड्रॉ डाउन देख लिया, मान लेते एक लाख की कैपिटल है, हमने तीस हज़ार रुपये का एक ड्रॉ डाउन देख लिया, तो हम मार्केट में एक लाख की कैपिटल ना डाल करके मार्केट में डेढ़ लाख रुपए डाले या एक लाख चालीस हज़ार रुपये डाले, और वो चालीस हज़ार पचास हज़ार जो हमने मार्केट में एक्स्ट्रा डाले हैं वो ड्रॉ डाउन के लिए डाले, ताकि हम ट्रेड एक लाख से जो ले रहे हैं ना वो हमारा सीमलेसली मतलब ईजिली चलता रहे, रन होता रहे। क्योंकि हम क्या करते हैं, कैपिटल डाउन होता है, अपनी स्ट्रेटेजी को चेंज करते हैं, तो वो हमें नहीं करना है। तो अगर आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर कुछ ड्रॉ डाउन शायद हमें दिख जाए। देखिए एक ड्रॉ डाउन की परसेंटेज दे रहा है जो 0.68 है, मैक्स डीडी जो दे रहा है तो बहुत कम है, मैक्स डीडी बहुत कम यहाँ पर दिखाई दे रहा है। लूजिंग स्ट्रीक अगर आप देखेंगे यहाँ पर सिर्फ तीन लूजिंग स्ट्रीक, लगातार आपको तीन बार लॉसेस मार्केट के अंदर हुए, तो आपको ये भी पता हो जाएगा कि कितनी बार आप मार्केट में लॉस दे रहे हैं। तो ड्रॉ डाउन जानना बड़ा जरूरी है। कई बार हम ऐसी स्ट्रेटेजीज यूज कर रहे हैं जिसमें ड्रॉ डाउन बहुत ज़्यादा होता है। कई लोग ऐसी स्ट्रेटेजी यूज करें जिसके अंदर ड्रॉ डाउन 80-90% है, अपनी कैपिटल का अगर 80-90% खो दोगे तो फिर वापस रिकवर कैसे करोगे। तो अगर सेफ स्ट्रेटेजी चाहते हैं तो ड्रॉ डाउन उसका कम होना चाहिए, एक साल के अंदर ड्रॉ डाउन कम हो, 15-20% 25% तक हो। ज़्यादा ड्रॉ डाउन 30-35% हो गया, उससे ज़्यादा नहीं, मैक्सिमम 40% हो गया, फिर वो रिकवर करेगा, फिर उसको उतना ही टाइम रिकवर करने में लगेगा। तो आपको ड्रॉ डाउन पे थोड़ा सा ध्यान देना है, उतनी कैपिटल एक्स्ट्रा आपको रखनी है ताकि आप अपनी स्ट्रेटेजी के अंदर स्टिक रहो और कंसिस्टेंट मार्केट के अंदर काम कर सको। तो ये दोस्तों है मिस्टेक नंबर फोर जिसको आ, तो ये है दोस्तों मिस्टेक नंबर फोर जिसको आपको अवॉइड करना है। अब दोस्तों लास्ट मिस्टेक मैं आपको बता रहा हूँ, और ये भी ऐसी मिस्टेक है जिसके बारे में हर कोई मार्केट के अंदर बात करता नहीं है, और आप इसको अगर देखेंगे तो आपको ज़रूर समझ में आएगा कि बेसिकली हम मार्केट में कर क्या रहे हैं। मार्केट के अंदर दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम है discipline की। स्टेप नंबर फाइव है, मिस्टेक नंबर फाइव है कि आपके पास discipline नहीं है। उस discipline की वजह से आप मार्केट के अंदर स्ट्रेटेजीज एंड रूल्स मार्केट में बार बार चेंज करते हैं। अब इससे होता है क्या, जरा समझने की कोशिश करिए। अब देखिए पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी मैंने बैक टेस्ट करी, एक साल का मैंने बैक टेस्ट करा, तो एक रेफरेंस ले लेते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि एग्जैक्ट ऐसा ही होगा, चीज़ें चेंज होती है, मार्केट कंडीशन चेंज होती है, तो एक रेफरेंस ले लेते हैं। मान लेते हैं वोल्टास है, ठीक है। अब वोल्टास के अंदर मैंने ये देखा कि मेरे पांच ट्रेड प्रॉफिट में रहे, ठीक है, और मैंने ये देखा कि मेरे दस ट्रेड मार्केट के अंदर लॉस में रहे, ठीक है, ये क्लैरिटी है। तो पाँच और दस की एक रेशो आ रही है, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि लॉस वाला ट्रेड पहले आएगा या प्रॉफिट वाला ट्रेड पहले आएगा। मैं मार्केट में ट्रेड तो कर रहा हूँ, मैंने सब कुछ चेक कर लिया, लेकिन मुझे नहीं पता पहले वाले ट्रेड कौन से मिलेंगे। अब हो सकता है कि लॉस वाले जो पांच ट्रेड है मुझे पहले मिल जाए, यानी स्टार्टिंग में मुझे लगातार पांच ट्रेड के अंदर लॉसेस हो जाए, जिसके अंदर मुझे एक टाइम भी लगेगा पांच ट्रेड लेने में, क्योंकि साल में ही पंद्रह ट्रेड मिल रहे हैं तो मुझे दो तीन महीने लग जाएंगे ना पांच ट्रेड करने में। तो मैंने क्या करा, दो तीन महीने अपने इन्वेस्ट करे, उसके अंदर पांच ट्रेड मैंने लिए और पांचों के पांचों मार्केट में मान लेते लॉस में चले गए। अब हमारा दिमाग खराब होना हो चुका है शुरू।
अब हम क्या करते हैं, किसी एक मेंटर को ढूंढते हैं, फिर यूट्यूब के अंदर वीडियोस ढूंढते हैं, फिर एक नई स्ट्रैटेजी ढूंढते हैं, फिर उसको अप्लाई करते हैं। ये मार्केट के अंदर होता है। यानी ये स्ट्रैटेजी हमें पैसा देने वाली थी, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि कौन सा ट्रेड पहले आएगा कौन सा बाद में आएगा। अगर ये पांच प्रॉफिट वाले ट्रेड मेरे को पहले आ जाते तो मैं बड़ा हैप्पी होता, यार इससे बेस्ट तो कोई स्ट्रैटेजी नहीं है। लेकिन इसके बाद आपका मूड कैसे स्विंग होता है जरा इसको देखिए। पांच ट्रेड प्रॉफिट में आ गए, फिर मान लेते दस ट्रेड आपके लगातार लॉस में चले गए, फिर आपको ऐसा लगता है बेकार स्ट्रैटेजी है, पांच ट्रेड तो ठीक चला था, पैसा आपका बन रहा है, आप पॉजिटिव हो, लेकिन फिर भी आपका जो साइकोलॉजी है ना वो इतनी जल्दी चेंज हो रही है कि मार्केट के अंदर आप संभाल नहीं पा रहे हो चीज़ों को। तो ये दोस्तों मार्केट में प्रॉब्लम होती है। नोबडी नोस कौन से ट्रेड्स पहले आएंगे, दस वाले ट्रेड पहले लॉस में पहले आएंगे, पांच वाले पहले आएंगे, मार्केट में मिक्सअप चलेगा। कुछ ट्रेड आपको हो सकता है लगातार चार पाँच छः ट्रेड लगातार आपके लॉसेस में आ जाए, कुछ होगा कि लगातार आपके प्रॉफिट में आ जाए। लेकिन अगर आपने अपनी स्ट्रेटेजी को थोड़ा बैक टेस्ट कर लिया है और आपने देख लिया है कि भाई मेरा मैक्सिमम ड्रॉ डाउन बीस परसेंट का है, पच्चीस परसेंट का है, तो आप प्रिपेयर रहिए जी पच्चीस परसेंट तो मुझे मार्केट को कभी भी देना पड़ सकता है जितनी कैपिटल से मैं ट्रेड कर रहा हूँ आज। तो अगर ये प्रिपरेशन मार्केट के अंदर रहेगी तो फिर भी आप मार्केट के अंदर स्टिक रहोगे। लेकिन मेक श्योर बैक टेस्टिंग ठीक तरीके से की गई हो, सही बंदे द्वारा दी करी गई हो जो भी आपने सीखा है, या फिर आपने खुद बैक टेस्टिंग करी है तो भी आपको ये क्लैरिटी हो कि हाँ ये बैक टेस्टिंग ठीक है, ठीक है। तो इस तरीके से मार्केट के अंदर आपको एक प्रिपरेशन रहेगी कि बीस पच्चीस परसेंट का ड्रॉडाउन हो सकता है, तो एटलीस्ट मैं स्ट्रेटेजी में स्टिक रहूंगा जब तक पच्चीस तीस परसेंट तो मैं प्रिपेयर हूँ, मुझे मार्केट को देना कभी भी पड़ सकता है। तो ये दोस्तों मार्केट में होता है। अब आप अगर स्ट्रेटेजी चेंज करते हो, मान लेते हैं पांच जो लॉस वाले ट्रेड है ना ये पहले मिल गए, अब ये देखिए मैं लगाता हूँ, ये दस लॉस वाले ट्रेड है, मान लेते हैं इसमें से पांच ट्रेड लॉस वाले आपको पहले मिल गए और जो प्रॉफिट वाले पांच ट्रेड थे ना ये मिलने की अब आपको बारी आ रही थी। मतलब आप स्टार्ट कर रहे थे कि अब शायद अगले पांच ट्रेड या दो तीन ट्रेड आपके प्रॉफिट में आने थे, लेकिन आपने क्या करा, जो पांच वाले लॉस ट्रेड हो, हो गए ना, आपने अपनी स्ट्रेटेजी को क्या कर दिया, चेंज कर दिया, क्योंकि आप जो है वो डिमोटिवेटेड हो गए। अब आपने नई स्ट्रेटेजी शुरू करी। अब नई स्ट्रेटेजी के अंदर सिनेरियो ये था कि इसके अंदर क्या था, मान लेते हैं दस ट्रेड प्रॉफिट में थे इसमें और मान लेते बीस ट्रेड लॉस में थे, ठीक है। अब आपने क्या करा, आपने नई स्ट्रेटेजी शुरू कर ली। अब नई स्ट्रेटेजी में क्या हुआ, पांच लॉस तो इसके ले चुके हो, अब नई वाली स्ट्रेटेजी का अब ये पता नहीं ना प्रॉफिट वाले पहले आएंगे लॉस वाले पहले आएंगे। अब आपने शुरू करा, फिर आपने ये स्ट्रेटेजी में पांच लॉस इसके अंदर ले लिए, अब आपको हो चुका है बड़ा नुकसान, अब आप इरिटेट हो चुके हो। अब या तो आप मार्केट छोड़ दोगे, फिर रिवेंज में आकर के या आप और कैपिटल लेकर के आओगे और और कैपिटल को लगाना शुरू करोगे, कुल मिलाकर के आपका लॉस होता चले जाएगा, होता चले जाएगा, क्योंकि आप एक स्ट्रेटेजी के ऊपर स्टिक हुए नहीं। और अगर आपकी स्ट्रेटेजी ठीक है और जो मैंने आपको स्टार्टिंग में पॉइंट्स बनाए वो सारे पॉइंट्स को कवर करती है स्ट्रेटेजी, तो आपके पैसा बनाने की प्रोबेबिलिटी आई है, लेकिन ज़रूरी नहीं है। लेकिन आप कम से कम ये चीज़ तो नहीं करोगे ना, पांच लॉस इसके लेके बैठ गए, पांच लॉस इसके लेकर बैठ गए। अब होना क्या था, पांच लॉस के बाद आपको कुछ प्रॉफिट वाले ट्रेड्स मिलने थे, अब वो आपने अवॉइड कर दिए और वो प्रॉफिट की जगह आपको और ज़्यादा नुकसान हो गया मार्केट में। तो that's why reason market के अंदर ये जो मिस्टेक्स है जो आप करते हो, ये मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ। ये नहीं कि मैंने रटा रटाया, कोई गूगल के ऊपर देखा, कुछ आ, आ, किसी का देखा और आपको बता दिया। मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ आपको शेयर कर रहा हूँ कि ये चीज़ें मार्केट के अंदर अमूमन होती है। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं क्या ये सेम प्रॉब्लम आपके साथ होती है या नहीं होती। मैं गारंटी से बोल सकता हूँ कि बहुत लोगों को ये सेम प्रॉब्लम मार्केट के अंदर होती है। तो ये five common mistakes, useful mistakes है, अगर आप इनको अवॉइड करते हैं, दोबारा वीडियो को देख सकते हैं कंप्लीटली, आपको हंड्रेड परसेंट ही हेल्प करने वाले हैं ट्रेडिंग के अंदर। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये था आज की वीडियो के अंदर, उम्मीद करता हूँ ये आपको जरूर हेल्प करेगा। बाकी अगर हमारी ट्रेडिंग मिस्टेक की बात हो ही रही है तो मैं आपको एक बुक सजेस्ट कर रहा हूँ, बड़े कमाल की बुक है, टाइम मिले तो ज़रूर पढ़ना। बुक का नाम है ट्रेडिंग इन द जोन. अब ये जो बुक है आपकी साइकोलॉजी ठीक करती है, इस बुक के अंदर कोई स्ट्रैटेजी नहीं बताई गई है, आपकी साइकोलॉजी को बहुत अच्छा कर देगी। इसको पढ़ोगे और इंप्रूवमेंट आ जाएगी। इस वीडियो को देखा देन इस बुक को पढ़ लो, आपको इंप्रूवमेंट अलग लेवल की चली जाएगी मार्केट में ट्रेड करने की। सेकंड दोस्तों आपको एक चीज़ और करनी है, कुछ इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेडिंग की बुक्स मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। जिस तरीके से आप मार्केट के अंदर प्ले करते हैं गलत तरीके हैं, तो ये बुक्स आपके तरीकों को सुधारेगी, कुछ स्ट्रेटेजीज आपको बताएगी। और इनमें कुछ ऐसे मेंटर हैं जिन्होंने एक बुक है स्टॉक मार्केट विजार्ड, जिन, जिन्होंने लिखा है इस बुक को मार्क मिलर विनी, इन्होंने 200% का रिटर्न पर ईयर कमाया। तो आसान नहीं होता, बहुत मुश्किल टास्क इन्होंने करे हैं। तो इनकी बुक आप पढ़ सकते हैं। डुअल इन्वेस्टमेंट की जो बुक है वो उसको आप पढ़ सकते हैं, जो आपकी ट्रेडिंग को काफ़ी इंप्रूव करेगी और काफ़ी अच्छा आपको समझाने में कोशिश करेगी। तो यहाँ पर दोस्तों ये चीज़ें आपको करनी है ताकि आप अपनी ट्रेडिंग को इंप्रूव कर सके। बाकी दोस्तों एक इंट्राडे ट्रेडिंग का कोर्स है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, सिर्फ हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए। तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको एक कोर्स चाहिए, चैनल सब्सक्राइब करिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है ये भी, इसके भी कोई पैसे नहीं देने। देन उसके बाद आपको एक गूगल फॉर्म दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में, इसको फिल करके भेज दीजिएगा ताकि हम ये कोर्स आपको दो से तीन दिन के अंदर बाई मेल बाय मेल आपको भिजवा सके, ईमेल के थ्रू भिजवा देंगे और फिर आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट एंजॉय कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।